हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में कर्फ्यू में छूट दी गए जुसके बाद क्रिकेटर रिशी धवन को मार्केट में गाड़े लाना महेंगा पड़ गया मंडी के गांधी चौक में पुलिस ने नाके में जाच परताल के बाल रिशी धवन का 500 रुपय का चालान काट दिया उनके पास गाड़ी लाने की अनुमती नहीं थी और डियम के आदेशों की अभहेलना पर उनका चालान काटा गया रिशी धवन ने भी मौके पर ही जुर्माना अदक करके इसका भुकतान कर दिया आपको बता दे कि क्रिकेटर रिशी धवन अपनी लक्षिरी काड़ी में बाजार निकले थे कांधी चौक में पुलिस ने जब उनसे पूचताच की तो उनके पास वहन की पमिशन नहीं थी जिला प्रसाशन ने कर्फ्यू छूट के दौरान वहनों के इस्तमाल पर पूरी तरह से पाबंदी लगा रखी है सिर्फ जरूरी वहनों को ही अनुमती के साथ आने ज़ाने की अनुमती दीशा रही है आने लोगों को कर्फ्यू के दौरान पैदल ही चलने को कहा गया है लेकिन रिशी धवन गाड़ी लेकर बाजार पहुँच गए इस पर मंडी पुलिस ने कारवाई करते हुए उनका चालान काड़ दिया न्यूस्टेस